Hello and welcome to Competology Academy. और आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो China बुलिंग कर रहा है Taiwan के डिप्लोमेट्स का हांगकांग में और दूसरे जगह पे भी, तो ये China की एक स्ट्रेटजी है कि वो वन China पॉलिसी को किसी तरह से एक्सेप्ट करवा ले, चाहे बैकडोर से या फोर्सफुली या आर्म्ड पावर से Taiwan को, और उसके बाद वो Taiwan को एनेक्स कर ले। पहले जैसे भी इसने हांगकांग के साथ किया था वन नेशन टू सिस्टम्स के हिसाब से, वैसे ही धीरे धीरे वो Taiwan को अपने कब्जे में ले ले। तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें डिटेल डिस्कशन अभी हम लोग करेंगे। माइसेल्फ Vidyanand Singh, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी हम नई वीडियोस डालें तो उसकी इंफॉर्मेशन आप तक मिलती रहे। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जियोपॉलिटिक्स के हिसाब से, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें, ये एग्जाम में बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो देखिए, यहाँ पे सबसे पहले China कर क्या रहा है, तो China ने Taiwan के स्टाफ्स को कहा है जो कि वहां पर वर्क करते हैं। China का जो Diplomacy है, हांगकांग का डिफरेंट चलता है, वहां पर भी मैक्सिमम कंट्रीज के आपके एम्बेसीज मिल जाएंगे और वहीं पे representative office है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, ये याद रखिएगा। Taiwan के केस में जब भी कहीं पे भी Diplomacy का मुद्दा आएगा तो आपको एम्बेसी कहीं नहीं लिखे हुई मिलेगी, हर जगह पे या तो बिजनेस ऑफिस लिखा हुआ मिलेगा या representative office, क्योंकि ये वन China पॉलिसी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है। क्योंकि China का सीधा कहना है कि China एक ही है, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China हो या रिपब्लिक ऑफ China हो। पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China जो मेनलैंड China है, कम्युनिस्ट China है वो है, और रिपब्लिक ऑफ China है Taiwan. तो वर्ल्ड वार टू के बाद जब कम्युनिस्ट गवर्नमेंट आई और जब माओ ने वहां पर मेनलैंड China में अपना एकाधिकार स्थापित किया, अपना राज स्थापित किया, तो उसके बाद उस समय के जो वहां के लीडर थे चियांग काई सेक, जो कि कैपिटलिस्ट नेचर के थे, उन्होंने वहां से फ्ली आउट किया और आ गए आइलैंड पे, Taiwan पे, और वहां पे उन्होंने एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट की सिस्टम की स्थापना की और उसका नाम रखा रिपब्लिक ऑफ China, और माओ ने मेनलैंड China का नाम रखा पीपल्स रिपब्लिक ऑफ China. तो इसीलिए यहाँ पे ये लोगों का कहना है कि China एक ही है, जो मेनलैंड China जो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है उनका कहना है कोई रिपब्लिक ऑफ China नहीं है, Taiwan एक टेरिटरी है China की ही, वो भले जो भी कह ले, लेकिन हम लोग एक दिन उसे अपने एम्बिट में, अपने कंट्रोल में लाएंगे। और इसके लिए वो लोग ये भी नहीं डिनाई करते हैं कि हम लोग फोर्सफुली आर्म्स के यूज से और मिलिट्री यूज से उसे एक्वायर नहीं करेंगे। उन्होंने कहा साफ कि हमारे पास ये भी ऑप्शन ओपन है कि हम ज़रूरत पड़ने पर आर्म्स का और फोर्स का भी यूज़ करेंगे, उसके लिए चाहे जो भी ज़रूरत पड़े हम उसको यूटिलाइज करेंगे Taiwan को अपने मेनलैंड China के साथ इंटीग्रेट करने के लिए। और इसीलिए यहाँ पर हांगकांग में इन्होंने क्या किया है कि वहाँ के डिप्लोमेट्स जो थे Taiwan के, उनको फोर्स करना चालू किया कि आप लोग एक वन China पॉलिसी का कमिटमेंट लेटर साइन कीजिए। और इसीलिए वहाँ से जो ताइवानीज डिप्लोमेट्स है वो छोड़कर Taiwan जाना चालू कर दिए हैं। हांगकांग से वो लोग छोड़कर धीरे धीरे निकल रहे हैं। और अभी ऐसा हुआ है कि मैक्सिमम लोग इस मंडे को, आज यानी कि मंडे को निकल गए हैं और नेक्स्ट मंथ तक लगभग सारे ऑफिशियल्स जो हैं, नेक्स्ट मंथ तक सारे ऑफिशियल्स वहाँ से निकल जाएँगे। क्यों होगा ऐसा? Because उनका Visa रिन्यूअल नहीं हो रहा। इशू ये हो रहा है कि चाइनीज गवर्नमेंट ने और हांगकांग की गवर्नमेंट ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने साफ उन्हें कह दिया है कि हम आपका Visa रिन्यू तब तक नहीं करेंगे जब तक कि आप वन China पॉलिसी को एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं, वो डॉक्यूमेंट साइन नहीं कर सकते हैं जिसमें कि बीजिंग क्लेम करता है Taiwan को। ये डॉक्यूमेंट कमिटमेंट लेटर आपको साइन करना पड़ेगा कि there is only one China, one China policy को हम लोग मानते हैं। ये कमिटमेंट लेटर आपको साइन करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका Visa रिन्यू होगा। और यहाँ पर एक चीज हो सकती है क्या कि जैसे ही ये लोग ये डॉक्यूमेंट साइन करेंगे तो उसके बाद वो लोग ये भी कह सकते हैं कि आपने तो वन China पॉलिसी कमिटमेंट को साइन कर लिया तो आपको Visa की जरूरत ही नहीं है, पासपोर्ट की जरूरत ही नहीं है, आपका पासपोर्ट ही भी इनवैलिड है Taiwan का। क्योंकि जब बीजिंग ओलंपिक्स हो रहा था तो उस समय अरुणाचल प्रदेश के कुछ एथलीट्स थे, अरुणाचल प्रदेश के एथलीट्स को China ने क्या किया था, स्टेपल्ड Visa दे दिया था। स्टेपल्ड Visa का मतलब होता है कि ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी है और यहाँ पे हम लोग इसे रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं, it is our territory, इसीलिए आपके पासपोर्ट पे ये Visa नहीं लगेगा, स्टेपल होगा। और इसी के कारण वहां पर जो अरुणाचल प्रदेश के जो भी हमारे एथलीट्स थे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उन्हें बीजिंग नहीं जाने दिया, क्योंकि वो एक पैसिव एक्सेप्टेंस हो जाता है कि ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, और यही पैसिव एक्सेप्टेंस नहीं देना चाह रहे हैं Taiwan का डिप्लोमेट्स, क्योंकि उससे फिर वहाँ पर इंटरनेशनल एरिना में, इंटरनेशनल फोरम पे China ये चीज क्लेम करने के लिए हकदार हो जाएगा कि इन्होंने तो ये चीज एक्सेप्ट किया है, इन्होंने डॉक्यूमेंट साइन किए हैं कमिटमेंट लेटर पे कि यहाँ पे वन China पॉलिसी हम लोग फॉलो करते हैं, China एक ही है।
और उसके बाद यहाँ पर इनकी जो अपनी है, ताइवानीज की जो अपनी स्टैंड है वो डाइल्यूट हो जाएगी, वो कमजोर पड़ जाएगी। और इसीलिए ये लोग इस चीज को साइन नहीं करना चाहते हैं। उन्होंने साफ कहा कि आप Visa नहीं दोगे, नहीं दीजिए, हम लोग यहाँ से निकल लेंगे। और ये चीज क्यों हो रही है, China अभी कुछ ज्यादा ही फोर्सफुली क्यों थ्रेटन कर रहा है Taiwan को, Taiwan के डिप्लोमेट्स को और वहां के एडमिनिस्ट्रेशन के पीछे ज्यादा क्यों पड़ा हुआ है? उसके पीछे का कारण ये है कि इन लोगों ने क्रिटिसाइज किया जो नेशनल सिक्योरिटी लॉ China ने इंप्लीमेंट किया 2018 में हांगकांग पे। इस लॉ के आने के बाद ये चीज पॉसिबल हो गई कि हांगकांग में जो भी क्रिटिसाइज करते हैं वहां के एडमिनिस्ट्रेशन को, वहां की government को, या फिर वो सारे लोग जो भी वहां पे ये चीज के लिए प्रोटेस्ट करते हैं कि डेमोक्रेटिक वैल्यूज को फॉलो करना चाहिए, हमारा फ्री स्पीच का जो राइट है उसे आप रीइंस्टेट कीजिए, कोई भी आदमी इंटर्न नहीं होगा, इन सब चीज़ों को रोकने के लिए उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी लॉ एक तरह से सेडिशन की चार्जेस लगाने के लिए वहां पर ला दिया। अब इससे क्या हुआ, इस लॉ में एक क्लाउज है कि जो भी लोग इस नेशनल सिक्योरिटी लॉ के तहत अरेस्ट होंगे या जिनसे भी China की नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट होगा, उन्हें एक्स्ट्राडाइट कर दिया जाएगा मेनलैंड China में। अभी तक क्या था, देखिए हांगकांग जो है वो 1997 में हैंडओवर हुआ ब्रिटेन के थ्रू China को। उसके पहले ये हांगकांग एक ब्रिटेन की कॉलोनी थी जिसे कि 99 इयर्स के लीज पे ब्रिटेन ने लिया था। लीज खत्म हुआ, उन्होंने हांगकांग को हैंडओवर कर दिया China को। लेकिन वहां पे उन्होंने ये चीज कहा था कि ये ऑटोनॉमी एकदम बरकरार रहेगी, फुल इंटीग्रेशन इसका 50 साल तक नहीं होगा, यानी कि 2047 तक नहीं होगा। इस चीज को हू जिंताओ ने तो बहुत हद तक फॉलो किया, लेकिन जैसे ही जी जिनपिंग आए उन्होंने इस प्रोसेस को, जो इंटीग्रेशन का प्रोसेस है उसके लिए 2047 तक वेट करने की कोई जरूरत ही नहीं समझी। उन्होंने कहा कि नहीं, ये बहुत ही एक बड़ा इकोनॉमिक हब है, इससे हमें बहुत फाइनेंशियल प्रॉफिटेबिलिटी है, प्लस उनका जो अपना असर्शन है, अपना एग्रेशन है, वो भी दिखाने के लिए उन्होंने उसका इंटीग्रेशन का प्रोसेस चालू कर दिया बहुत पहले ही, 2017 में ही। 2016 से तो बहुत हद तक शुरू हो गया था, 17 से उसका इंटेंसिफिकेशन शुरू हो गया और इंटेंसिफाइड अप्रोच के तहत उन्होंने हांगकांग के इंटीग्रेशन का प्रोसेस चालू कर दिया। और उसी के लिए इन्होंने वहां पर पहले तो डेमोक्रेसी को कर्टेल किया, वहां पर इलेक्शंस उतने ज़्यादा फ्री एंड फेयर नहीं होने लगे, फ्री स्पीच को कर्टेल किया जाने लगा। उसके बाद 2018 में इन्होंने नेशनल सिक्योरिटी लॉस इम्पोज कर दी और इसके कारण बीजिंग को Taiwan ने बहुत क्रिटिसाइज किया। और उसके साथ साथ बीजिंग की क्रिटिसिज्म के साथ साथ Taiwan ने क्या किया, Taiwan ने बुलाना चालू कर दिया, लोगों को वेलकम कर, करना चालू कर दिया जो हांगकांग के थे कि आप आइए और हमारे आइलैंड नेशन में सेटल हो जाइए, हम लोग डेमोक्रेटिक राइट्स को अपहेल्ड करते हैं, फ्री स्पीच यहाँ पर है, हम लोग पूरे डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, यहाँ पर कोई ऑथोरिटेरियनिज्म नहीं होगा, तो जितने भी हांगकांग के लोग आना चाहें आप आकर आइलैंड नेशन में सेटल हो सकते हैं। और इससे China बहुत ज़्यादा खफा हो गया। उसका कहना था कि ये China के इंटरनल अफेयर्स में एक इन्फ्रिंजमेंट है, आप हमारे इंटरनल अफेयर्स में, हमारे अंदरूनी मामलों में हस्तक्षेप कर रहे हो और ये बहुत ही गलत है। और इसके लिए China ने Taiwan को बहुत बार धमकाया भी और तभी जाकर यहाँ पर ये मुद्दा और गर्मा गर्म होने लगा। और ये देखिए लिन फे फैन, ये एक यंग फायर ब्रांड नेता है, सिर्फ 33 साल की उम्र है इनकी। ये डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी जो रूलिंग पार्टी है Taiwan की, उसके डिप्यूटी जनरल सेक्रेटरी हैं और ये China को खुले तौर पर लताड़ते रहते हैं, उसको क्रिटिसाइज करते रहते हैं। इन्होंने साफ कह दिया कि हमें अपनी representative office अगर हांगकांग में नहीं चलने देंगे, आप लोग Visa नहीं देंगे, हम लोग अपने सारे ऑफिशियल्स बुला लेंगे, हम लोग दूसरा अरेंजमेंट कर लेंगे, दूसरा मॉडल तैयार कर लेंगे कि हमें वहाँ की ऑफिस कैसे चलानी है, क्या उसके लिए प्रोसेस होगा, हम लोग लोकल ऑफिशियल्स से जो हमारे हैं वहाँ पे इसे चला लेंगे, लेकिन जो आप लोग बार बार इन्फ्रिंज कर रहे हो, बार बार ये चीज़ों के लिए हमें एक्यूज कर रहे हो कि हम लोग प्रोटेस्टर्स को सपोर्ट कर रहे हैं, वायलेंट प्रोटेस्टर के लिए हम लोग उनको उकसा रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग नहीं कर रहे हैं। China का ये गलत आरोप है और इस बहाने आप जब न तब हमारे representative office में इंटर कर जाते हो, वहाँ के स्टाफ्स को आप थ्रेटन कर रहे हो, तो हम अपने सारे ताइवानीज स्टाफ को वापस बुला रहे हैं। जैसे ही उनकी Visa जैसे जैसे ख़त्म होते जाएगी, हमें Visa रिन्यूअल अगर आप नहीं देते हो कमिटमेंट लेटर के बिना, तो कमिटमेंट लेटर तो साइन करने का सवाल ही नहीं पैदा होता। और दूसरी चीज़ इन्होंने क्या की कि हमें तो एक लेसन लेना चाहिए जो ट्रीटमेंट आपने किया है हांगकांग के साथ। आपने कह दिया कि हांगकांग को हम लोग ऑटोनॉमी में रहने देंगे दो तक और यहाँ पर उस उसके बाद यहाँ पर one nation two system policy चलती रहेगी, लेकिन इस चीज़ को आपने फॉलो नहीं किया, इस कमिटमेंट को आपने रिस्पेक्ट नहीं किया और हांगकांग के एनेक्सेशन का, उसके फुल इंटीग्रेशन का प्रोसेस चालू कर दिया। और इन फ्यूचर अगर गलती से कोई अगर कहे Taiwan को कि ये सिस्टम आप पे लागू करेंगे कि हम लोग one nation two system theory पे काम करेंगे, तो ये मानने वाली बात ही नहीं है, क्योंकि हांगकांग के साथ जो आपने किया ये वर्ल्ड वाइड एविडेंट है कि आपने एटलीस्ट यहाँ तक इस टाइम तक दो हज़ार सैंतालीस तक इंतजार तक नहीं किया कि हाँ दो हज़ार सैंतालीस में टाइम पीरियड खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम लोग इसके इंटीग्रेशन का सोचेंगे, उतना भी आप लोगों ने जहमत नहीं उठाई। तो इसके लिए ये जो है बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज करते हैं और इन्होंने साफ कह दिया कि हम लोग कोई कमिटमेंट लेटर कुछ नहीं साइन करने वाले हैं और हम लोग ये हांगकांग के काउज को सपोर्ट करते रहेंगे और हमने ऐसा कोई भी वायलेंट प्रोटेस्ट का कोई भी असिस्टेंस नहीं दिया है। ये वहाँ के प्रोटेस्टर्स का अपना निर्णय था। हाँ, उनके काउज को हम लोग सपोर्ट करते हैं और इंटरनेशनल फोरम में उनके काउज को उठाते रहेंगे। तो ये चीज़ें इन्होंने कही। उसके बाद इन्होंने साफ कह दिया कि ये जो पॉलिटिकल प्रीरिक्विजिट है, रिन्यूअल है Visa का, वो हमें चाहिए ही नहीं। आप Visa नहीं रिन्यू करोगे कोई इशू नहीं है। और ये धीरे धीरे हो सकता है कि अभी डिप्लोमेट्स को ये फोर्सफुली कह रहे हैं, बाद में हो सकता है जाकर ये कहने लगे कि आपके Taiwan के जो सिटीजन्स भी आते हैं काम करने के लिए और किसी भी काम से हांगकांग में या China में, उनको भी करना पड़ेगा, तो हो सकता है उसमें भी इशू क्रिएट हो। और ये चीज़ें जो नेशनल सिक्योरिटी लॉ है, ये जुलाई 2016 में इसका प्रोटेस्ट चालू हुआ था और वहाँ से उसी समय से ये Visa रिन्यूअल का इशू शुरू हो गया है और उसी समय से यहाँ पे हांगकांग में बात चल रही थी कि हम लोग अपना ऑपरेशन धीरे धीरे ताइवानीज लोग यहाँ पे सस्पेंड कर देंगे और धीरे धीरे यहाँ पे representative office के स्टाफ्स इन लोगों ने कट डाउन करने चालू कर दिए थे और जो बचे खुचे हैं उनको भी ये लोग कट डाउन कर देंगे, क्योंकि इनको बार बार ब्लेम किया जा रहा था कि ग्रॉस इंटरफेरेंस है इंटरनल मैटर्स में China के, और इसके कारण उनके जो भी मतलब ऑफिशियल्स हैं उनको हैरेस किया जा रहा था और उनको कहा जा रहा था कि आप लोग वायलेंट प्रोटेस्ट को बढ़ावा दे रहे हैं, जैसा कि हमने अभी देखा। और यहाँ पे वन China पॉलिसी क्या है वो तो हमने बता दिया कि जो चाइनीज गवर्नमेंट है, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट, वो कहती है कि China एक ही है, कोई रिपब्लिक ऑफ China नहीं है, only People's Republic of China है। और यहाँ पे वन China पॉलिसी के कारण उनका कहना है कि कोई भी कंट्री, जैसे ये China है, ये Taiwan है और ये कोई भी थर्ड कंट्री है, ठीक है, तो उसके बाद अगर यहाँ पे डिप्लोमेटिक रिलेशन थर्ड कंट्री से China का अगर है तो यहाँ पे साथ में Taiwan का डिप्लोमेटिक ऑफिस एम्बेसी नहीं हो सकता है। उनका कहना है कि China एक ही है, या तो आप Taiwan के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस रखिए या फिर हमारे साथ China के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस रखिए, दोनों के साथ आपके डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं रह सकते हैं। इसीलिए देखिएगा कि इंडिया में भी जो है Taiwan का सिर्फ representative office है। बहुत जगह ये लोग इसे रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस के नाम से बुलाते हैं, बहुत जगह इसे बिजनेस आउटपोस्ट या बिजनेस ऑफिस के नाम से बुलाते हैं, और उसके थ्रू जो ताइवानीज हैं अपना डिप्लोमेटिक चैनल्स मेंटेन करते हैं किसी भी थर्ड कंट्री के साथ। लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसे कंट्रीज हैं जो कि China को नहीं Taiwan को रिकॉग्नाइज करते हैं। और ये देखिएगा कि, कि कोई बहुत बड़े कंट्री नहीं, इसमें से बहुतों के नाम तो आपने सुना नहीं होगा, कुछ के नाम मैंने खुद नहीं सुने थे। जैसे ये देखिए यहाँ पे बेलीज है, ग्वाटेमाला का नाम आपने सुना होगा, हाइती का नाम आपने सुना होगा। तो ऐसे लगभग पंद्रह कंट्रीज हैं, स्वाजीलैंड है, तुवालू है। तो ये सारे कंट्रीज Taiwan को रिकॉग्नाइज करते हैं, China को नहीं रिकॉग्नाइज करते। और इन सब जगहों पे Taiwan की एम्बेसी है, representative office नहीं है। और इन सब कंट्रीज के साथ China के कोई डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं है। और इस वन China पॉलिसी को 1972 से पहले यूनाइटेड स्टेट्स भी नहीं मानता था। यूनाइटेड स्टेट्स का भी यही कहना था कि Taiwan जो है सो ओरिजिनल China है, मतलब कि मेन China है, और ये लोग कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को नहीं मानते थे, क्योंकि उसके पीछे भी रीजन वही था कि यहाँ पे कैपिटलिस्ट वर्सेस कम्युनिस्ट की लड़ाई थी। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि China जो है वो रसिया से ज़्यादा नज़दीक आने लगा, और उसके कारण यूएस को चाहिए था कि कम्युनिज्म ज़्यादा बढ़े नहीं, क्योंकि China में तो ऑलरेडी कम्युनिज्म था ही, लेकिन रसिया और China अगर एकजुट हो जाते तो यूएस के लिए ये एक और बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाता। दूसरी चीज क्या थी कि जो उस समय के प्रेसिडेंट थे, यूएस प्रेसिडेंट रिचर्ड निक्सन, उनको वहां पर मार्केट चाहिए था। देखिए वर्ल्ड वॉर के समय आर्म्स बेचकर यूएस ने बहुत सारे पैसे कमाए, और उसके बाद उन्होंने अपने जो कम्युनिस्ट फोल्ड में से बाहर निकालने के लिए बहुत सारे कंट्रीज को एड देना चालू कर दिया, डेवलपमेंटल एड, जैसे पाकिस्तान को भी उन्होंने दिया, बहुत सारे ऐसे कंट्रीज थे जिसको दिया। तो यहाँ पे उन्हें अपना एक इन्वेस्टमेंट एवेन्यू भी देखना था, प्लस उन्हें ये भी चाहिए था कि उन्हें एक बड़ा मार्केट भी चाहिए था, क्योंकि उस समय वर्ल्ड वॉर के बाद मार्केट बहुत डाउन थी, तो वहां पर उन्हें एक वाइडर मार्केट चाहिए था। और उस समय यूएस जो है सो मैन्युफैक्चरिंग हब और मेजर प्रोड्यूसर हुआ करता था, मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्ट्स के लिए वो जाना जाता था। तो यहाँ पे यूएस ने अपना देखा एम्बिट 1972 में, जब 1970s में China की इकोनॉमी ओपन होने लगी डेवलपमेंट के लिए, उस समय जो उस समय के चाइनीज प्रीमियर थे जाओ एन लाई, तो उनसे रिचर्ड निक्सन ने मीटिंग की 1972 में, सेवन डेज विजिट हुआ, मस्त एकदम घूमे फिरे, और वहां पर उन्होंने डील साइन की कि हम मेनलैंड China को रिकॉग्नाइज करेंगे एज अ मेन China, और आपको हमें इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज देने हैं। और China को भी वही चाहिए था उस समय नाइनटीन सेवेंटीज में उन्होंने जस्ट अपनी इकोनॉमी ओपन की थी। और यहाँ पर यूएस को क्या दिख रहा था, पहला दिख रहा था इन्वेस्टमेंट, ठीक है, इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इनकी कंपनीज को एक वाइडर मार्केट मिल जाएगा। सेकंड थिंग क्या दिख रहा था यूएस को मार्केट के रूप में, 86 करोड़ का पॉपुलेशन। उस समय भी China की पॉपुलेशन सबसे ज्यादा थी, इस टाइम पे इंडिया की पॉपुलेशन थी जस्ट 53 करोड़, लेकिन China की पॉपुलेशन देखिए कि उस समय कितनी ज्यादा थी, 86 करोड़। और ये एक पोटेंशियल मार्केट था। तो इन्वेस्टमेंट करेंगे यहीं पर, मैन्युफैक्चरिंग करेंगे यहीं पर, लेबर पावर मिल जाएगा यहीं पर, सब कुछ मिल गया यहीं पे। प्लस क्या हुआ कि हमें मार्केट भी मिल गया। तो यूएस को अपनी इकोनॉमिक फायदे दिख रहे थे, और हमेशा देखिए Diplomacy जो है सो इकोनॉमी के हिसाब से चेंज होते रहती है। तो यहाँ पे ये दोनों को लग रहा था कि विन विन सिचुएशन है। यूएस को लग रहा था हमारे लिए इन्वेस्टमेंट एवेन्यू है, हम पैसे कमाएंगे। China को लग रहा था कि हमारे पास कैपिटल नहीं है कि हम लोग इन्वेस्टमेंट कर सकें, इंडस्ट्रीज लगा सकें, ये यूएस से आ जाएगा। तो उस समय रेप्रोचमेंट हुआ यूएस और China का, और वहां पे China के वन China पॉलिसी को यूएस को मानना पड़ा। सबसे पहला उनका यही प्रपोजल था कि आप वन China पॉलिसी को रिकॉग्नाइज करेंगे। तो ये जो अभी 15-16 कंट्रीज दिख रहे हैं वन China पॉलिसी को नहीं मानने वाले, इनकी लिस्ट बहुत ज्यादा लंबी थी। लेकिन यूएस के इन्फ्लुएंस, क्योंकि उस समय यूएस का इन्फ्लुएंस ज्यादा था, यूएसएसआर था मजबूत लेकिन उतना ज्यादा मजबूत नहीं था इकोनॉमिकली कि वो यूएस के Diplomacy को काउंटर कर सके। तो उसके कारण China जो है सो यूएस के साथ हो लिया, उनको इन्वेस्टमेंट मिल रहा था, उन्होंने अपनी कम्युनिज्म नहीं छोड़ी और यूएस ने भी ज़्यादा टेंशन नहीं लिया कि ये कम्युनिज्म छोड़ते हैं, कैपिटलिज्म को एक्सेप्ट करते हैं नहीं करते हैं, कोई सुनिए। हमें चाहिए इकोनॉमिक एक्टिविटी में बूस्ट, हमें चाहिए इन्वेस्टमेंट एवेन्यू, हमें चाहिए मार्केट। वो चीज़ रिचर्ड निक्सन को दिखी, उन्होंने वो चीज़ एक्सेप्ट कर ली, इन्वेस्टमेंट चालू हो गया और यहीं से चाइनीज इकोनॉमी को मिली बूस्ट। और यहाँ से धीरे धीरे China ने ज़्यादा उस समय दिमाग नहीं लगाया, सिर्फ अपने इकोनॉमिक प्रोग्रेस पे दिमाग लगाया। लेकिन 2000 आते आते क्या हुआ, यूनाइटेड स्टेट्स को दिखा कि ये तो भाई गड़बड़ हो गई। 2000 आते आते उनको समझ में आया कि यहाँ पे तो गड़बड़ हो रहा है, क्योंकि China की इकोनॉमी ऐसी बूस्ट हो रही है कि अब यूएस के लिए ही थ्रेट है। तो फिर से उन्होंने China को काउंटर करने के लिए Taiwan को हेल्प करना चालू किया और बहुत सारे कंट्रीज को इंडिया के साथ उनका अप्रोचमेंट शुरू हुआ, क्योंकि अब after the cold war era उनको अपनी थ्रेट यूएसएसआर नहीं, क्योंकि यूएसएसआर तो बचा ही नहीं, सिर्फ रसिया बचा और डिवाइडेड रसिया, आइसोलेटेड रसिया उतना पावरफुल नहीं था कि वो यूएस के लिए कोई दिक्कत की बात हो, कोई प्रॉब्लम खड़ी सक कर सके। वहां पे सबसे बड़ी दिक्कत के लिए बात बन गई थी उनके लिए 2000 के बाद से China, और इसीलिए फिर उन्होंने इंडिया को, या फिर साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हो गए, या फिर Taiwan हो गया, कोरिया हो गया, इनके ऊपर ध्यान देना चालू किया कि अब यही लोग जो हैं वो China को काउंटर करेंगे। और यहाँ पे यही देखिए कि वन China पॉलिसी कैसे कैसे चेंज होते रहा है। हालांकि यूएस अभी भी वन China पॉलिसी को मानता है और बहुत जल्द हो सकता है कि वो भी इसको डिस्कार्ड कर दे जैसी परिस्थिति बन रही है, लेकिन यहाँ पे उसको डिस्कार्ड करने के लिए बहुत ही बड़ा विल पावर चाहिए, बहुत डिप्लोमेटिक एफर्ट चाहिए, जो कि देखना है कि आगे क्या होता है, कैसे होता है। तो यहाँ पे हम लोग अपनी लेक्चर ख़त्म करते हैं। हमारे सोशल मीडिया चैनल्स पे हमें फॉलो करें और कोई भी आपके मन में सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हमारे वेबसाइट पे डिफरेंट कोर्सेज चल रहे हैं, उन्हें भी आप ज्वाइन करें और सब्सक्राइब बटन को दबा दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी हम न्यू वीडियोस डालें तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर भी करें। Thank you very much and have a nice day.